हे गाइज वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं बहुत ही हेल्डी ब्रेकपास्ट या इवनिंग स्नेक्स या किसी भी टाइम पे खाने वाली एक रेसिपी शेयर कर रही हूं जो बहुत ही हेल्डी है और गलोटन फ्री भी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी पहल अच्छ से पका लूंगी घैस on करके इसको मैं अच्छी तरह पका लूंगी मतलब पूरा वह अच्छे प्याज को थोड़ा ज्यादा टाइम तक पकायेगा तुलिकली तोड़ा ज्यादा देर तक रोस्ट कीजिए आप एक मिक्सर जार में रोस्टेद चिली लसने और प्यास टमाटर डालकर चाहिए तर नमक कर ना पेस्ट बना लेंगे एक स्मूथ चटनी रेडी कर लेंगे यह रेडी होगी यह मैं दूसरे बर्तन में इसको ट्रांसफर कर लेती हूँ अब चटनी को छोंक लगाने के लिए तेल गरम कर लूँगी उसमें मैं काला सरसो का दाना सुखी लाल मिर्ट और करी पता डालकर चटन के साथ मैं हल्दी नास्ते की रेसेपी भी बताती हूँ तो एक कद्दू को मैं छिल कर अच्छे से घस लूँगी और कलेक्ट कर लूँगी फिर जिंजर भी वैसे ही घस लूँगी थोड़े से जिंजर चाहिए यहाँ पर मैं गाजर भी ले रही हूँ आप अपने मन पसंद के कोई भी सब्जी यहाँ पर ले सकते हैं तो पालक यहाँ पर पालक और प्याज अस्पेशली मैं पालक ले रही हूँ यहाँ पर अब एक बरतन में लौकी अधरक गाजर प्याज और पालक सभी सब्जियों क मिर्ची नमक लिए अपने अनुसर दालेंगे टर्मेरिक पॉड़र और सबको हाथ से अच्छी तरह मिक्स करेंगे वह क्या थोड़ा सा पानी जैसा हो जाएगा इसलिए उसको थोड़ा अच्छी से मसल मसल कर मिक्स कर लेंगे तो पालक भी है वह भी सॉफ्ट हो जाएगा और फिर अच्छी तरह इसको मिक्स कर लेंगे, अगर इनकेस यहाँ पर जरुवत होता है पानी का तो सिर्फ यहाँ पर दही डालेंगे, यहाँ पर पानी से आटा को नहीं गुदेंगे, मैं यहाँ पर सिर्फ एक चम्मच दही ले रही हूं, और एक सॉफ्ट डो की जैसा इस अब मैं थोड़ा सा तेल लेकर इसके उपर अच्छे से मसल कर इसको सॉफ्ट कर लूंगी यह अपना डो अभी अच्छे से रेडी हो गया है मैं एक छोटा छोटा बॉल बना कर उसको हाथ से ही तरह फ्लैट कर लूंगे थोड़ा पतला कर लूंगे बहुत ज्यादा मोटा नहीं रखेंगे बहुत उसको हाथ से प्रेशर देकर अच्छी तरह पतला बना लेंगे पूरी के साइस का कर लेंगे कि में कि अच्छे तरह Qa P настप्व इसमे सीट्स ले रही हूं उसको अच्छे तरह उ गराए यह तरह liberal प्रेशर डालकिए उसका अच्छे से धिता दबाकर कर लेगे इनका i नहीं रखेंगे नहीं तो वो कोक अंदर नहीं होगा और सीजमे सीट्स से इसको उपर से अच्छी तरह लगा लेंगे इसके उपर अब एक तवा को मैं गरम करके अल्रेडी तवा को गरम करने के लिए रख दी हूँ और ऑईल से ग्रेस कर ले रही हूँ और इसके उपर सारे मैं रख दूंगे और आधा चमस तेल डालके वापिस से इसको मैं मीडियम फ्लेम पर लो मीडियम फ्लेम पर इसको कूप कर लेंगे हाई फ्लेम पे नहीं रखेंगे कभी लो या मीडियम फ्लेम पे ही इसको दोनों साइड अच्छी तरह दो-दो मिनट रखकर पका लेंगे वह कलर चेंज हो जाएगा अच्छी तरह वह ब्राउनिश टाइप का आजाएगा तब तक वह यह काफी सॉफ्ट होता है क्योंकि अम लोग इसमें लॉकी डाल रहे हैं तो वह सॉफ्ट हो जाता है यह देखिए अभी यह अच्छी तरह रेडी हो गया है और कलर भी आ गया मैं इसको प्लेट में ले लेती हूँ और ऐसे ही मैं बचे हुए आटा से भी सारे बनाकर रेडी कर लेती हूँ यह देखें बहुत अच्छा कलर और बहुत ही टेस्टी होता है और हेल्दी तो है ही चटनी के साथ जरूर ट्राइ किज़ेगा यह वेट लॉस करने के भी बहुत अच्छी रेसिपी है